ये स्वर्क जैसी जगह कुछ चांदवारों का घर है साल के ज्यादे तर समय सेरेंगेटी के मैदानों में खामोशी चाही रहती है लेकिन बारिश में जब घास उगती है तो इस खूबसूरत चकह में भीड़ बढ़ने लगती है जब बहुत से जानवर इस इलाके में आते हैं तो शिकारीं को अपना मन पसंद शिकार चुनने की आजादी में जाती है खाने की कोई कमी नहीं है इस बढ़ रही हलचल की वज़े से स्वर्ग के हालात बदन रहे हैं तंजानिया में सिरिंगेटी नैशनल पार्क के छोटी घास के मैदानों में साल में से नौ महीने खामोशी और शांती का माहू रहता है यहां से कुछ ही दूर फेमस वॉल्कानिक माउंटन औल्डोनी और लांगाई मौचूद है मसाई लैंगुज में से रिंगेटी का मतलब होता है लगातार फैलना या बढ़ना जो बिलकुल सही भी है यहां पर बहुत से वॉटर होल्स हैं जिन्हें जानवर इस्तमाल करते हैं एक फी मील जीता अपने कब्स के साथ पानी पीने आई है बच्चा तो तैरना चाहता है दूर से आ रही आवाजों की वज़े से बच्चों में अपनी मां के साथ रहने में ही भलाई समझी यह जुन्ड भी पानी की तरफ आ रहा है इन्हें मैदालों में यह बच्चों को चन्म देते हैं पर शिकारियों की नजर भी उन पर पनी रहती है इस खास इलाके में अकेशय ट्रीस की वज़े से कुछ स्पेशल गेस्ट्स अपना पेट भरने के लिए आए हैं वैसे यह शा का हारी जानवर खाने की तलाश में है पर कुछ का तो अंदास ही अलग है लंबे ट्राइ सीजन में शिकार की बहुत कमी होती है पर इसके बावजूद कई माहर शिकारी अपने बच्चों को पाल लेते हैं ऐसे में भूके लाहिंस किसी का भी शिकार कर सकते हैं फीमिल जिराफ्स अकसर अपने बच्चों को बिर्थिंग ग्राउंड पर लेकर आती है ट्विन्स बहुत ही रेर होते हैं जिराफ्स अपनी लंबी टांगों का अच्छा फायदा उठाते हैं इनके बच्चे भी बहुत तेस भागते हैं इंपालाज यहीं के रहने वाले हैं और यह अपनी शांदार मूवमेंट से अपने आपको फिट रखते हैं माना जाता है कि शिकारियों को अपने सुदूर रखने के लिए यह इस तरह से हवा में उचलते हैं शायद ऐसी मूवमेंट से यह अपने चुण के सदस्यों को खत्रे से सावधान करते हूँ यह शायद यह सर्फ एक तरह का खेल ही हो यह 80 किलोमेटर प्रति घंटे की स्पीर से भाग सकते हैं और पूरे आफरिका में काफी मात्रा में पाए जाते हैं लेकिन जो यहां पहुँचने वाले हैं उनके मुकाबले इन इंपालस की संग्या बहुत कम है फीमेल जीता के लिए यहां कमपेज़िटर्स की कोई कमी नहीं यह थॉमसन गसेल का शिकार करने जा रही है यहां जाए झाल झाल शिकार करना आसान है लेकिन अपने शिकार को दूसरों से बचा कर रखना बहुत मुश्किल इसमें इतनी ताकत नहीं है कि ये किसी भूके हाईना को अपने शिकार से दूर भगा सके सबसे जरूरी है बच्चों को इस मुसीबत से दूर रखना और बच्चे भी इस बात को अच्छी तरह से समझते हैं इसे अब एक ऐसा इलाका ढूनना होगा जहां हाईनास नहूं यहां से कुछ ही दूर दुनिया की सबसे फेमस लैंड माइग्रेशन हो गही है दरसल यह बारिश के साथ साथ ही यहां पहुचते हैं और इन में ज्यादत अजुन्ड विल्डर बीस के हैं इस अलाके में रहने वाले शिकारी दीस लाख मेहमानों के आने से बड़े खुश हैं शिकारी शिकार का कोई भी मौक अपने हाद से नहीं निकलने देंगे कि ढे कर दच हैं पारिव के अदोरी यह रहाँ कार्ण विल्डर से देंगे जुन्ड साउत की तरफ बढ़ रहे हैं और आस्मान से भी बारिश की बोचार शुरू होने वाली है इस माइग्रेशन में विल्डबीस के साथ जीबराज और थामसन गजैल्स के भी जुन्ड है वो बीस लाख मेहमान अब इन लोकल इंपानस के लागे में पहुचने वाले हैं रेन्बू का गोल्डन कलर कुछ ज्यादा ही चमक रहा है जैसे ही घास उगना शुरू हुई मेहमानों ने यहां कुछ दे ठैरने का फैसला कर लिया जिराफ्स अब भी अपने पेड़ों के पास मौझूद है पेड़ पौधे खाने वाले जानवलों का ये शान तिलाका अब शोर गुल में डूप गया है ज्यादे तर छुण अब खुले खास के मैदानों में इकठा हो गए है हर प्रेगनेंट फीमेल जुण के जानवरों से मिल रही सुरक्षा के बीच अपने बच्चों को चल्म देगी शिकारी आने वाले दो तीन हफ़तों का ही इंतजार कर रहे है क्योंकि यहाँ लाखों बच्चे जन्म लेंगे और शिकार की कोई कमी नहीं होगी इन मैदानों में नई जिल्दकी जन्म ले रही है यहाँ तीन से चार लाख बच्चों का जन्म हुआ है जो यहाँ रहने वाले शिकारीयों के लिए बहुत ज्यादा है और इसकी वज़े से बहुत से बच्चे इनके हातों से बच जाएंगे जो अपनी जीन्स अपनी आने वाली अगली जन्रेशन को दे पाएंगे विल्दबीष्ट का अभी अभी पैदा हुआ पच्छडा अपने सर्वाइवल में एक्सपर्ट होता है कुछी मिंटों ने ये अपने पैरों पर खड़ा हो सकता है और पांच मिनिट बाद तो ये अपने जुन्ट के साथ भाग भी सकता है तॉम्सन गजल का बच्चा अपनी मा का पीछा कर रहा है ये विल्दबीष्ट कुछ ज्यादा ही मस्ती कर रहा है वैसे हरकतें करेंगे तो शिकारी की नज़र ज़रूर जाएगी झाल ज़रूर जाएगी सभी तेज नहीं भाग सकते कुछ भी वेस्ट नहीं जाता हाईना सिर्फ मरा हुआ शिकार नहीं खाते वो बड़े ही चालाग होते हैं और मिलकर शिकार करते हैं और इनके जुंट की कमान एक फीमेल के हाथ में ही होती है अगर आप शान्ती से खाना खाना चाहते हैं तो पेड से अच्छी जगा और क्या होगी लेपर्ड्स ज्यादा तर अपने शिकार को फेड के उपर ले जाते हैं और फिर बिना किसी डिस्टर्बंस के अपने खाने को खाते हैं ये अपने वेड से ज्यादा भाली शिकार को भी आसानी से उपर ले जाते हैं चीता का वजन लेपर्ड के मुकाबले कम होता है पर शिकार में ये किसी से कम नहीं है बच्चों की जिन्दगी हमेशा ज्यादा मुश्किल में रहती है इन काफ्स को बचाने के लिए अडॉल्ट विल्डर बीस ने एक दीवार बनाई हुई है इसलिए फीमेल चीता ने अपने टागेट को चेंज कर लिया है उसे एक हिरण का बच्चा देख गया कब्स को भी घाने का मौका मिला है यहां कोई हाई ना नहीं है लिकिन किसी और ने शिकार का पता लगा लिया है पक्षियों को दूर रखना मुश्किल है क्योंकि जिनकी संख्या ज्यादा होगी वाइदे में हमेशा वो ही रहेंगे इस बार परिवार को कुछ खाना मिला है अडल्ट लेपर्ड ने भर पेट खाना खाया है और बचा कुछा शिकार नीचे लेकर आ रहा है इन जुन्डों के पास घास में एक शिकारी छिपा हुआ है ये लाइनेस अभी यहाल ही में जन्में हजारों बच्चों के आस पास है एक मा अपने कुछ मिनट पहले पैदा हुए बच्चे को छोड़ने के लिए मजबूर है उसने लाइनस को अपने बच्चे से दूर बगाने की एक आखरी कोशिश की मगर अब उसके बच्चे का जिन्दा रहना किसी और की मर्जी पर डिपेंड करता है पता नहीं लाइनस बच्चे को मारने में क्यों जिचक रही है और सबसे हैरानगी की बात ये है कि काफ ने उसे अपना ही समझ लिया है उसकी ये गलती जानलेवा साबित हो सकती है मालूम नहीं क्यों लाइनस भी बच्चे के इस तरह के बिहिवियर को बरदाश्ट कर रही है मालूम नहीं कर दोचे के बिहां जानलेवा तरफ गया काफ अकेला है लाइनस का पेट भरा हुआ है इसलिए उसने बच्चे का पीछा नहीं किया और वो सेफ ली वहां से निकल गया एक ब्लाक जैकल उसकी तरफ बढ़ रहा है वो तो सर्फ खेलना चाहता है अपने जुन्ड और अपनी मा के पास वापस पहुँचना आसान नहीं है शायद यहीं वो मा है जो अपने बच्चे से बिछण गई है यहीं यहीं है ऐसा माना जाता है कि मापने पच्छोडों को सेंट से पैचान लेती हैं लेकिन ऐसे सफल मिलन यहां कम ही होते हैं विल्डबीस्ट मेल्स टेरिटोरियल होते हैं और अपने अलाखे में आने वाले किसी भी तुश्मन को भगा देते हैं लेकिन इतनी ज्यादा पॉपिलेशन में तो अलाखे बहुत ही छोटे होते हैं जुन्ट के छोटे यंग्स्टर्स हमेशा बड़े मेल्स के साथ अपनी दाखत आजमाते रहते हैं फीमेल्स अपने बच्चों को ऐसे मुकाबलों से दूर ही रखती हैं ज्यादा तर मुकाबलों में मेल्स एक दूसरे से सीन टकराते हैं मुकाबले सर्थ दिखावे के लिए होते हैं और ज्यादा तर इनमें कोई जखमी नहीं होता प्हां यहीं होता आम तोर पर लेपर्ट्स को मेट करते हुए नहीं देखा जा सकता इनका मेटिंग पीरियड कुछ दिन तक रहता है और ये हर 15 मिनट के बाद मेटिंग करते हैं फीमेल्स का फर्टिलिटी पीरियड साथ दिन तक चलता है और कंसेप्शन के तीन महीने बाद फीमेल्स दो या तीन बच्चों को जन देती है नदी का ये कमपानी जानवरों को फंसाने में जाल का का काम करता है हलके फ्लमिंगोस तो खाने में बिजी है लेकिन भारी फीमेल विल्डर बीस्ट कीचरों में फंस गई है काफ को इस वक्त यहां से दूर रहना चाहिए ये मा की तरह भारी नहीं है इसी लिए ये सेफ है शिकारी मा या बच्चे में से किसी को भी अपना शिकार बना सकते हैं शायद शिकारी समझ गया है कि कीचरों उसके लिए भी खतरनाक हो सकता है और शायद इसी लिए उसने बच्चे का पीछे करना शुरू किया हिसने लिए भागे दोगारा शुरू करना शुरू को भागेच का जायद सी लिए लिए भागेचे करना शुरू करना का जाई इसा उन्याद भागे प्रागे विए है हुआ है प्राइट पानी के पास रहता है इसलिए शिकार के और भी बहुत से मौके मिलेंगे ठाका हुआ काफ आराम कर रहा है मगर तब ही उसकी नजर मौत के मूँ से निकल कर आ रही अपनी मा पर पड़ी मा और बच्चे का मिलन होता है रात के वाक्त इंसेक्स भी अपने गाने का रहे हैं प्रोप्ट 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 नया दिन और पुराना खत्रा अक्सर लाइन्स किसी अडॉल्ट जिराफ का पीछा नहीं करते मगर इसका एक कमसोर बच्चा है यह बच्चा बहुत छूटा है यह शिकारी से नहीं बच पाएगा इसलिए मा को इसे बचाने के लिए कोई दूसा तरिखा अपनाना पड़ेगा काफ अपनी मा से अलग होकर घास में छिप गया है लेकिन शिकारी के नजरों से नहीं बच्चे की मा बहुत दूर है वो उसे लाइनस से नहीं बचा पाएगी बच्चे की वो दूसरी लाइनस को भी यहां आते हुए देख रही है चीते कभी कभी मिल कर भी शिकार करते हैं ये भाई इकठे मिल कर शिकार पर हामला करते हैं दूसरी तरफ ये थॉमसन गजल है जो आसानी से हाथ नहीं आता कर दो आसानी से हाथ जे एक दोड़ार कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो छो कर दो ये चारों उसके पीछे हैं ग्रूप लीडर ने जेज शरू की जमीन का ये सबसे देज जानवर सर्फ 30 सेकेंड तक अपने टॉप स्पीड को मेंटेन रख सकता है इस एफर्ट से भाई इंप्रेस नहीं हुए विल्डर बीस्ट के बड़े जुंड के साथ थामसन गिजल्स के कई छोटे जुंड चल रहे हैं अगर चीते की टॉप स्पीड से गिजल्स अपने आपको सेफ रखने में काम्याब हो जाएं तो ये जिन्दा बच सकते हैं वैसे ये जिग-जैग में भी माहिर होते हैं अगर शिकारी थोड़ा सा लड़ खडाया तो अगले दिन तक जिन्दा रहने का मौका मिल जाता है ये लंबी घास के अलाके में रहना पसंद करते हैं और वहाँ पर कब कहां मुसीबत चिपी हो कुछ पता नहीं चलता ये गजैल्स शायद इस वाटर होल को पार करना चाहते हैं लेकिन पानी के नीचे छिपे खत्रूं के बारे में कोई कुछ नहीं जानता इस फीमेल ने पानी में च्छलान तो लगा दी मगर जल्दी ही बाहर निकलने का सही फैसला भी कर लिया जब रेन क्लाउड्स साउथ की तरफ मूव करते हैं तो जानवरों के चुनवी अकेश या फॉरेस्ट से निकलना शुरू करते थे हैं अब ये एक मोटी लाइन में साउथ के अंगोरोंगोरो कॉंसरवेशन एरिया की तरफ चल पड़े हैं तीन हफ़तों से विल्डर बीस की लगातारा रही आवाजें थोड़ा तब गई हैं और उनकी जगा लोकल बर्ट्स के गाने सुनाई दे रहे हैं इंपाला मेल्स अपनी ताकत को आजमा रहे हैं फीमिल्स और यंग्स्टर्स ये सब देख रहे हैं मेल इंपाला टंग फ्लिक करके फीमिल्स को इंप्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं मगर कुछ फीमिल्स का दिल जीतना इतना असान नहीं होता रहे हैं पीछा करने का मज़ा जल्द ही धकान में बदल गया है और कई बार अपने आपको समझाना पड़ता है और अगर आपका कोई परोसी उस फीमेल का दिल चीत ले तो आपके लिए अपना जुन्ड ही सबसे कीमती है अगर कोई यंग विल्दर बीस्ट अपने जुन्ड से अलग हो जाए तो उसकी जान खत्रे में पड़ सकती है ये चीते बहुत भूके हैं प्रूके हैं प्राइब कर दोड़ा गिरें और गंभीर रूप से जखमी विल्रबीस्ट ने जल्द ही तम तोड़ दिया लेकिन शिकारी भी स्यादा देर तक शिकार को अपने गबसे में नहीं रख पाएंगे वल्चस को अभी इंतसार करना पड़ेगा अगर आप अपने जुन से दूर निकलाएं हैं तो आप कभी भी मुसीबत में भश सकते हैं एक बेवकूफ मेल लीडर अपनी फीमेल्स को सोडा लेक के सुके हिस्से से दूसरी तरफ ले जा रहा है खुली जगा होने की वज़े से हर कोई उन्हें देख सकता है जान बचाने के लिए जुन के सदस्य चारों तरफ भाग रहे हैं इस अफरा तफरी में सबकी जान तो बच गई मगर इस हल्चल में एक इंपाला का खुटना तूट गया है जल्द ही ये अपने जुन से अलग थलग बढ़ गया है जुन के मेंबर्स ऐसे किसी भी मेंबर्स से दूरी बना लेते हैं जिसकी मूवमेंट्स और पिहेवियर उन से अलग हो जाए शिकारी जखमी जानवर का शिकार आसानी से कर सकते हैं ये आज की रात नहीं काट पाएगा इंपाला के बडूसी ये जिराफ्स बहुत बड़े क्रूप में मूव नहीं करते जैसे ही ये बुल्स अडॉल्ट होंगे इस बैचलर हर्ड के मेंबर्स अलग अलग हो जाएंगे फीमेल्स से मेट करने का दिकार पाने के लिए इनके लड़ाई काफी खतरनाक मूड पर पहुँचाती है इस हौन्ड हेट के हर वार में बहुत ज़्यादा ताकत होती है लगता है ये दोनों मेल्स एक दूशे की ताकत का अंदाजा लगा रहे हैं ये आडल्ट जीताज इन विल्डर बीस्ट का पीछा करते करते अपने लाके के बाहरे हिस्से में पहुँच गये हैं उनके पास विल्डर बीस्ट का शिकार करने का ये आखरी मौका है उसके बाद ये जुन्डून के लाके से निकल जाएगा उन्होंने मिलकर जुन्पर हमला किया और एक यंग्स्टर को जुन्ड से अलग कर लिया है एक अकेला तीन से मुकाबला कर रहा है डट कर मुश्किल का सामना करने की वज़े से उसकी चान बच गई आने वाले महिनों में ये ग्रेट माइक्रेशन फेमस क्रुमेटी रवर के तरफ पढ़ेगी और वहां इनका सामना खातरनाक नाइल क्रॉकडाइल से होगा सरंगेटी के स्वर्ग जैसे इन छोटे घास के मैदानों को पीछे चोड़ते हुए विल्लबीज, जीब्राज और अंटलूप्स के जुंड अपने मुश्किल और अपनी परिशानियों को अपने साथ ही ले जाएंगे झाल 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 झाल